पढ़ेंगे Alimentary canal के बारे में। Alimentary canal क्या होता है? जो हमारे माउथ से लेकर रेक्टम तक जो हमारा एक तरह से पाइप कनेक्ट होता है, उसको हम कह सकते हैं पाइप ही बोल सकते हैं। तो वो क्या होता है? हमारा Alimentary canal होता है, जो कि हमारा आठ से नौ मीटर लंबा हो सकता है। ये बॉडी टू बॉडी चेंज होता है, ठीक है। अ लॉन्ग ट्यूब रनिंग, इसको हम क्या बोलते हैं? ट्यूब बोलते हैं। A long tube running from mouth to anus, जहाँ पे रेक्टम होता है, of a human beings in which digestion and absorption of food takes place is called alimentary canal. तो ये बोल रहा है यहाँ पे जो हमारा माउथ से लेकर एनस तक जो हमारी पाइप कनेक्ट होती है और जो पाइप में जितने भी हमारी एब्जॉर्प्शन, डाइजेशन जो भी हमारे प्रोसेस होती है वो कहाँ पर होती है? Alimentary canal में होती है। तो वो क्या कहते हैं हम उसको? Alimentary canal बोलते हैं। The alimentary canal is a continuous canal which has many parts. तो उसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे कि हमारा माउथ हो गया स्टार्टिंग वाला पार्ट, फिर हमारा फूड पाइप हो गया ओसोफेगस, फिर हमारा स्टमक हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, फिर रेक्टम एंड लास्ट में एनस, जहाँ से हमारा फीसेस निकलता है, वेस्ट मटेरियल। थ्री ग्लैंड्स, यहाँ पे तीन ग्लैंड्स भी होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? वो हमारे होते हैं सलाइवरा ग्लैंड्स जो हमारे माउथ में प्रेजेंट होता है, लीवर स्टमक के बाद, फिर हमारा पैनक्रियाज, ठीक है। द अब यहाँ पे मैं बता रहा हूँ सलाइवरा ग्लैंड से सलाइवा रिलीज होता है, लीवर से हमारा क्या था प्रेजेंट हो रहा था वहाँ पे बाइल, लीवर जो होता है वहाँ पे बाइल प्रोड्यूस करता है जो फैट्स को ड्रॉपलेट्स में चेंज करता है, और पैनक्रियाज से पैनक्रिएटिक जूस रिलीज होता है जो फैट्स को फैटी एसिड्स में चेंज करता है, और वहाँ पे प्रोटीन्स को भी सिंपल सबस्टेंस में चेंज करता है। The food moves forward in the alimentary canal by the process of peristalsis. जो हमारा खाना होता है, ये हमारी फूड पाइप है, तो यहाँ पे हम खाना खाते हैं, तो ये जो नीचे जाता है ये कौन से प्रोसेस से जाता है उसको हम बोलते हैं पेरिस्टालसिस प्रोसेस से। तो यहाँ पे क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन होता है, मतलब क्या होता है एक तरह से पानी का बहाव जैसे होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, फ्लो कह सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, ये कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन जैसे हमारा वो होता है, हार्ट होता है, पंप होता है, क्या होता है, तो सारी बॉडी में हमारा खून जाता है। तो सेम यहाँ पे जब ये ऊपर नीचे होता है तो ये हमारा खाना धीरे धीरे नीचे जाने लगता है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, पेरिस्टेसिस, पेरिस्टालसिस बोलते हैं। बट कभी कभी ये उल्टी प्रोसेस को हम जो हम उल्टी कर देते हैं तो वो क्या होता है, हमारा एंटी पेरिस्टालसिस होता है। तो ये हमारा किस में आता है, सम Alimentary canal में आता है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।